हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ High Protein Paratha की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसके लिए ना तो आपको आटा गूंदना है और ना ही आपको पराठा बेलना है। फुल ऑफ वेजिटेबल है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए हमें प्याज लिया है। प्याज को इस तरह से मैंने थोड़ा सा लंबा लंबा काट लिया है, वो एक बोल में ऐड कर लेंगे। कैबेज ले लेंगे। कैबेज को भी मैंने इसी तरह से लंबा लंबा काट लिया है। यहाँ पे हम जो भी वेजिटेबल ले रहे हैं सारे वेजिटेबल हमें इस तरह से लंबे लंबे ही काट लेने हैं। आप अपने मन चाहे जो भी वेजिटेबल ऐड करना चाहो वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। दो चम्मच बेसन यानी कि चने का आटा ऐड कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन ऐड नहीं किया है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हो। मिक्स कर लेंगे। दो अंडे ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। आप अंडे ज़्यादा चाहे तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। चिली फ्लेक्स ऐड करके मिक्स कर लेंगे। आप हरी मिर्च भी बारीक काट के इसमें ऐड कर सकते हो। नॉन स्टिक पैन में इस बैटर को ऐड कर लेंगे। क्योंकि बैटर पतला है तो वेजिटेबल हमें अच्छे से इवनली स्प्रेड कर लेने हैं ताकि कोई एक जगह पे सारे वेजिटेबल ना आ जाए। इस तरह से अच्छे से वेजिटेबल स्प्रेड कर लेंगे हम और मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। थोड़ा सा तेल ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो ऑयल को स्किप भी कर सकते हो और बिना ऑयल के भी ये पराठा बना सकते हो। फ्लिप करके दूसरी तरफ से भी कुक कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारा पराठा अच्छे से दोनों तरफ से सिक गया है। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे आप breakfast, लंच, डिनर कभी भी बना सकते हो। आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हो। बहुत जल्दी बन जाता है और हेल्दी तो है ही। बीच में आप टोमेटो केचप और ग्रीन चटनी के साथ थोड़े से वेजिटेबल ऐड करके एज ए रैप भी आप इसको सर्व कर सकते हो। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस हेल्दी, क्विक और इजी रेसिपी को घर पे ट्राई ज़रूर से करना। Bye bye.